Good morning students, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है kundu classes। आज का स्टूडेंट जो हमारा word of the day है वो है stooge. क्या है? Stooge. और ये एज अ नाउन भी यूज होता है और एज अ वर्ब भी यूज होता है। जरा स्टूडेंट्स देखते हैं stooge का मतलब क्या होता है। As a noun, a subordinate used by another to do unpleasant routine work. ठीक है, एक आपका सबऑर्डिनेट जो मतलब आपके नीचे काम करता है, जिसको आप यूज करो किसी अनप्लेजेंट काम के लिए, या आ विक्टिम ऑफ रिडिक्यूल और प्रैंक्स, या एक ऐसा शिकार जिसका या एक ऐसा इंसान जिसका सब क्या है, जिसको सब रिडिक्यूल करें, उसके साथ सब मजाक करें। हिंदी में बोले तो कठपुतली, हंसी का पात्र या पिट्ठू। और students stooge as a verb भी यूज होती है। जरा देखते हैं मतलब क्या होता है। Travel with no particular purpose. जब आप एमलेसली एक जगह से दूसरी जगह घूम रहे होते हो तो उसको भी इंग्लिश, इंग्लिश में स्टूडेंट stooge कहते हैं। जैसे वॉन्डर जो एक कॉमन वर्ड है जो stooge की जगह इस्तेमाल होता है इंग्लिश में। जरा सिनोनिम्स देखते हैं स्टूडेंट्स, stooge के क्या होते हैं। Butt, goat, laughing stock, lackey, minion, pawn, puppet, underling, assistant, henchman, instrument, myrmidon, subordinate, tool, creature, comedian, entertainer. और जो स्टूडेंट्स antonyms हैं stooge के, culprit, antagonist, perpetrator, attacker, criminal, assaulter. जरा सेंटेंस में देखते हैं स्टूडेंट्स stooge किस तरीके से यूज होता है। She is fed up with being her husband stooge. कोई औरत है वो बेचारी फेड अप हो चुकी है, ऊब चुकी है किस चीज से? With being her husband stooge, अपने हस्बैंड की stooge बन के, मतलब अपने हस्बैंड के हाथों की कठपुतली बनकर वो जो औरत है वो ऊब चुकी है, मतलब बहुत परेशान हो गई है। People accused her of being a stooge of the BJP. लोगों ने आरोप लगाया है किसी महिला पर कि वो क्या है, stooge है, किसका? बीजेपी का, मतलब कठपुतली है, मतलब जिस तरीके से ये बीजेपी पार्टी बोलती है उसी तरीके से वो औरत करती है। Don't stooge about, do something useful. ठीक है, मतलब इधर उधर मत घूमो एमलेसली, है ना, कुछ काम का कर लो। तो स्टूडेंट्स आज का हमारा word of the day है stooge. Stooge as a noun भी यूज होता है और एज अ वर्ब भी यूज होता है। एज अ नाउन stooge मतलब होता है कठपुतली, हंसी का पात्र या पिट्ठू। और एज अ वर्ब इसका मतलब होता है बिना किसी खास मकसद के, पर्पस के आप जब इधर उधर ट्रेवल करते हो उसको कहते हैं stooge. ठीक है स्टूडेंट्स, होपफुली आपको समझ में आ गया होगा stooge का मतलब। Next word of the day के साथ मैं कल मिलूंगा आपसे, जब तक के लिए बाय बाय।